RAM MANDIR ट्रस्ट पर ऐसे गंभीर सवाल उठ रहे हैं जिसमें करोड़ों रुपए की चंदा चोरी हो रही है। देश भर से, दुनिया भर से चंदा आया था, लगभग अनुमान है कि पाँच हज़ार करोड़ का चंदा हुआ था। Supreme Court के दिशा निर्देश पर केंद्र सरकार ने ट्रस्ट बनाया, प्रधानमंत्री ने संसद में इसका ऐलान किया। अ, मेरे साथ आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद अ, SANJAY SINGH हैं, जो लगातार अ, सबूतों के साथ उन्होंने गंभीर और सनसनीखेज आरोप लगाया और उनकी मांग है कि इसकी जाँच हो। उन्होंने मोहन भागवत को एक चिट्ठी लिखी है और सवाल है कि अ, वो कैंपेन भी शुरू कर रहे हैं कि अ, चंदा चोर से सावधान। आपने आज मोहन भागवत को चिट्ठी लिखी है कि चंदा अ, चोरी की जाँच हो, तो ये मोहन भागवत किस अथॉरिटी से जाँच करेंगे? तो केंद्र सरकार ने अत...
नहीं, मोहन भागवत से तो मैंने मिलने का समय मांगा है।
अच्छा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की मातृ संस्था है आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जहाँ से बीजेपी पैदा हुई, जहाँ से जनसंघ पैदा हुई, जहाँ से तमाम संस्थाएँ पैदा हुई हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो भारतीय जनता पार्टी के लोग अगर खामोश हैं क्योंकि उन लोगों ने चंदा चोरी की है, तो आरएसएस प्रमुख से मैंने समय मांगा कि भाई ये साक्ष्य लीजिए, ये कागजात लीजिए, मेरी तो प्रधानमंत्री जी सुन नहीं रहे, आप ही कोशिश करके देख लीजिए।
हम्म,
व्यक्ति किसी दल का हो, किसी संस्था का हो, अगर प्रभु श्री राम के नाम पर करोड़ों की चंदा चोरी बीजेपी वालों ने की है, तो मैं तो यही कह रहा हूँ ना, इनकी जाँच करो, इनको जेल भेजो, इनसे करोड़ों रुपए वापस लो, इनसे माफी मंगवाओ, देश के करोड़ों हिंदुओं से माफी मांगे ये लोग।
हम्म।
मैं तो यही कह रहा हूँ।
अब तक जो आई
दो करोड़ की जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ में पाँच मिनट के अंदर कैसे बिक गई? साढ़े पाँच लाख रुपए प्रति सेकंड की आमदनी, साढ़े तीन करोड़ रुप-, तीन करोड़ तीस लाख रुपए प्रति मिनट की आमदनी, इतना भ्रष्टाचार। आप बताइए, बीस लाख की जमीन ढाई लाख, ढाई करोड़ में कैसे बिक गई? कैसे बिक गई? इतनी सारे इन लोगों ने बेईमानी कर रखी है, इसकी जाँच नहीं कर रहे हैं। कह रहे हैं SANJAY SINGH पे मानहानि करेंगे, हमने कहा वही करके दिखा लो, वो भी नहीं कर रहे हैं। तो इसलिए आज प्रधानमंत्री जी मीटिंग कर रहे हैं। क्या देखना चाहते प्रधानमंत्री जी? दो हज़ार इक्यावन तक अयोध्या कैसे होगी? अरे डेढ़ साल में अयोध्या का क्या हाल कर दिया वो बताओ ना आप। एक इंच RAM MANDIR का काम हुआ वो बताओ आप। नींव तक नहीं भर पाए आप डेढ़ साल में।
327 किलोमीटर का एक्सप्रेस वे बन गया जिसमें लाखों हेक्टेयर ज़मीन ली गई होगी, अधिग्रहित की गई होगी। 22 महीने के रिकॉर्ड टाइम में बन गया। आप डेढ़ साल में प्रभु श्री राम का मंदिर नहीं बना पा रहे हैं, क्योंकि आपका दिमाग मंदिर में नहीं, चंदा चोरी में लगा हुआ है। आज बीजेपी वालों से कुछ पूछो, कहते हैं हमारे नेता प्रॉपर्टी डीलर सुल्तान अंसारी है। आरएसएस वालों से पूछो तो कहते हैं हमारे नेता प्रॉपर्टी डीलर सुल्तान अंसारी है। विश्व हिंदू परिषद के लोगों से पूछो, ट्रस्ट के लोगों से पूछो, वो कहते हैं सुल्तान अंसारी जो कह रहा है वही सच है। तो आप सोचिए कि जो पार्टी हिंदू मुसलमान नफरत फैलाने का काम करती है, आज सुल्तान अंसारी ऐसा सौभाग्यशाली मुसलमान है हिंदुस्तान का, जिसके पक्ष में आरएसएस, बीजेपी, विश्व हिंदू परिषद, राम राम जन्मभूमि ट्रस्ट सब खड़े हुए हैं, क्योंकि इनको चंदा चोरी करना है। तो चंदा चोरी करने के लिए बीजेपी का ना कोई उसूल है, ना सिद्धांत है, ना कुछ है, उस कहीं से भी चंदा चोरी कर सकते हैं। दान पात्र में चोरी कर ली इन्होंने।
चंप आपके पास कितने क्या कितने रिकॉर्ड हैं? आप बैक टू बैक कई आपने कागजात दिखाए हैं, पेपर्स दिखाए हैं और चंपत राय जो हैं वो ट्रस्टी हैं,
कई कागज़ दिखाया मैंने, मैं एक एक करके बता देता हूँ,
एक है वो और दूसरा जो जिस बीजेपी नेता के बारे में बात करें जो अयोध्या के मेयर हैं, यही दो लोग पर आपको लग रहा है यही दो लोग मेन।
मैं सब कुछ बता दे रहा हूँ। अरे कई खिलाड़ी हैं, मैं बता रहा हूँ ना आपको। 18 मार्च की तारीख पहले पकड़ लीजिए आप, सबसे खतरनाक तारीख इसमें 18 मार्च है। 18 मार्च को नौ लोगों के साथ हरीश पाठक और कुसुम पाठक का जो एग्रीमेंट हुआ था, सबसे पहले वो एग्रीमेंट कैंसिल किया जाता है। उस नौ लोगों के एग्रीमेंट में एक व्यक्ति था सुल्तान अंसारी, वहाँ से सुल्तान अंसारी को उठाया जाता है। बीजेपी के मेयर का समधी का साला, उसका रिश्तेदार रवि मोहन तिवारी को अलग से शामिल किया जाता है और सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी साढ़े अट्ठारह करोड़ की जमीन पहले दो करोड़ में खरीदते हैं सात बज के दस मिनट पे, और सात बज के पंद्रह मिनट पे वही जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए में ट्रस्ट को बेच देते हैं। और दोनों जमीन की खरीद में कौन गवाह है? ऋषिकेश उपाध्याय बीजेपी का मेयर नंबर एक, अनिल कुमार मिश्रा ट्रस्ट का सदस्य नंबर दो। यानी ट्रस्ट के एक सम्मानी सदस्य को यह पता था, बीजेपी वालों को यह पता था कि इस जमीन की कीमत दो करोड़ रुपए है, क्योंकि पांच मिनट पहले खरीदी गई। कुसुम पाठक और हरीश पाठक, आप मुझे बताइए, सीधे ट्रस्ट को साढ़े अट्ठारह करोड़ में बेच सकते थे।
लेकिन रवि मोहन तिवारी का नाम शामिल किया गया, बीजेपी के मेयर के रिश्तेदार को। सुल्तान अंसारी के साथ दो करोड़ की ज़मीन खरीदवाई गई, फिर उसको साढ़े अट्ठारह करोड़ में बेच दिया। जब मैंने वो सारे कागजात सामने किए तो पहले भाजपाइयों ने कहा, ये सारे कागज़ गलत हैं, सारे कागज़ गलत हैं। फिर चंपत राय ने कहा, नहीं नहीं, हमने तो चपत लगाई है। उन्होंने कहा हाँ ये कागज़ तो सही है। फिर मुझसे कहने लगे अगल बगल की ज़मीन का दाम महँगा हो गया। तो मैंने कहा, कितना महँगा हो गया है? कहने, नहीं, संजय सिंह पता करके बताएँ। मैं मना कर रहा था कि मुझसे पता मत करवाइए। फिर मुझे मजबूरी में पता करना पड़ा। तो 18 मार्च को ही हरीश पाठक और कुसुम पाठक की ही एक ज़मीन जो बिल्कुल सटी हुई है, दस हज़ार वर्ग मीटर, वो आठ करोड़ में ट्रस्ट ने खरीदी है। अगर चंपत राय को अपने घर के लिए ज़मीन खरीदनी होती तो दस हज़ार वर्ग मीटर वो खरीदते आठ करोड़ में और बारह हज़ार वो खरीदते साढ़े अट्ठारह करोड़ में। आप बताइए मुझे। एक मालिक है ज़मीन का, ज़मीन के दो हिस्से कर दीजिए, एक हिस्सा बारह हज़ार वर्ग मीटर, एक हिस्सा दस हज़ार वर्ग मीटर। जो दस हज़ार वर्ग मीटर का हिस्सा है वो रास्ते के करीब है, वो मिल जाता है आठ करोड़ में। जो पीछे की ज़मीन है, गाटा संख्या दो सौ बयालीस, दस हज़ार वर्ग मीटर, आगे रास्ते की करीब की ज़मीन, वो मिल गई आठ करोड़ में। जो पीछे की ज़मीन है बारह हज़ार वर्ग मीटर, वो मिल रही है साढ़े अट्ठारह करोड़ में। ये भ्रष्टाचार नहीं है।
कुछ साधुओं के मठों को भी लिया गया है जिनको कोई पेमेंट नहीं किया गया, इस तरह की भी बात।
अरे भाई, नजूल की ज़मीन ले ली इन लोगों ने। आचार्य देवेंद्र प्रसाद, उनका एक नजूल की ज़मीन पे कब्जा था। बीजेपी का मेयर उनके पास जाता है, वो कहता है महाराज जी ट्रस्ट को इसकी जरूरत है, प्रभु श्री राम के मंदिर के लिए जरूरत है, आप खाली कर दीजिए। उनका ठीक है। बीस लाख रुपए में उनसे नजूल की जमीन लिखवा ली और वही जमीन ढाई करोड़ रुपए में उसका भांजा दीप नारायण उपाध्याय ट्रस्ट को बेच देता है। तो corona के टाइम में तो आपके घर पे, हमारे घर पे खाने का संकट था, लोगों के घरों पे खाने का संकट था, और ये चंदा चोरी कर रहे थे और कमाई कर रहे थे भाजपा वाले। हैं?
तो चंपत राय तो संघ से
दो का अट्ठारह, दो का अट्ठारह, दो का अट्ठारह कर रहे हैं। हम्म?
चंपत राय संघ से जुड़े हुए हैं, क्या वो आपको लगता है वो मुख्य भूमिका उनकी है, वो कुछ फर्जीवाड़ा कर रहे हैं?
बीजेपी वाले और ट्रस्ट वाले, और ट्रस्ट में भी सारे सदस्य नहीं, मैं आपको बता दूँ। धीरेन्द्र दास जी का बयान मैंने सुना, उनका मुझे तो कुछ पता ही नहीं। कमल नयन दास जी का बयान मैंने सुना, जो उत्तराधिकारी हैं नित्य गोपाल दास जी के, उनका हमसे कुछ पूछते ही नहीं है लोग।
पराशरन साहब हैं जो बहुत ही रेस्पेक्टेड वकील हैं। मुझे नहीं लगता कि ये सब लोग इसमें शामिल होंगे। बीजेपी वालों ने पूरा मिलकर खेल किया है ट्रस्ट के साथ और चंपत राय का नाम उसमें प्रमुखता से है। ऋषिकेश उपाध्याय बीजेपी का मेयर है, उसका भांजा दीप नारायण है, उसका एक दूसरा रिश्तेदार रवि मोहन तिवारी है।
क्या मोटा मोटी आंकड़ा आपको लग रहा है?
आज आप देखिए 255 वर्ग मीटर जमीन 15 मार्च को 10 लाख में खरीदी जाती है और वही 255 मीटर वर्ग मीटर जमीन 18 मार्च को कितने में बेच दी जाती है? 60 लाख में। तीन दिन में 50 लाख की कमाई आप कर सकते हैं? बीजेपी वालों से सीखिए कैसे होती है। दो का अट्ठारह।
क्या लबोलुआब आपको लग रहा है? आप चूँकि इस पर लगातार नज़र बनाए हुए हैं तो कितना ज़्यादा
पूरे देश के लोगों को अपने घर के सामने पोस्टर लगाना चाहिए, चंदा चोरों से सावधान। भाजपाई चंदा चोरों ने और ट्रस्ट के लोगों ने इस देश के करोड़ों राम भक्तों की आस्था पर गहरी चोट पहुंचाई है, ये बिल्कुल स्पष्ट है।
वो लोग कह रहे हैं कि चूँकि ये कंस्टिट्यूट है या वो लोग कह रहे हैं जिन लोगों ने चंदा नहीं दिया है वो लोग सवाल उठा रहे हैं।
अच्छा, तो ये लोग राफेल, अगर हम राफेल नहीं चलाते हैं, राफेल का भ्रष्टाचार नहीं उठा सकते। भाजपाइयों के पास कोयला की खान है कि कोयला खाते हैं वो लोग? कैसे कोयले का भ्रष्टाचार उठा दिए? उनके पास कोयले की खान है? कितनी खान है का भाजपाइयों के पास? आप पैदल चलते हैं सड़क पे तो आप रोड टैक्स नहीं देते हैं, तो आप सड़क में भ्रष्टाचार का मुद्दा नहीं उठा सकते। आप साइकिल से चलते हैं तब भी आप रोड टैक्स नहीं देते, तो साइकिल वाला सड़क के भ्रष्टाचार का घोटाला नहीं उठा सकता। राफेल का मुद्दा मैंने उठाया तो मेरे पास एक राफेल का जहाज होना चाहिए पहले, भाजपाइयों के तर्क से। तो इन चंदा चोरों को जिन लोगों ने चंदा नहीं दिया, उनकी तो कम से कम प्रभु श्री राम ने उनके चंदे की तो बचत कर ली। अब उसको सही ढंग से उपयोग करेंगे।
क्या अंदाज़ा लगा रहे हैं आप, कितने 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 करोड़ का घोटाला लग रहा है आपको, कितने करोड़ की चंपत लगाई गई है?
हम लोगों की भक्ति चेक करेंगे भाजपाई। चंपत राय ने बहुत लंबी चपत लगाई है, उसकी तो पूरी जांच होगी तो पता चलेगा, पूरी जांच होगी तो पता चल जाएगा। ऐसे बेईमान लोग हैं ये।
आपको उम्मीद है कि जांच होगी,
देखिए, नहीं होगी तो कोर्ट से होगी,
कोर्ट जाएंगे आप लोग?
होगी तो जरूर। तैयारी कर रहे हैं हम लोग, तैयारी कर रहे हैं।
देखिए, एक बड़ा गंभीर सवाल है कि केंद्र सरकार Supreme Court के देखरेख में
एक महत्वपूर्ण पॉइंट और छूट गया, आज मैंने वो कागज का खुलासा किया।
जी।
18 मार्च को सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी साढ़े अट्ठारह करोड़ की ज़मीन पहले हरीश पाठक, कुसुम पाठक को से दो करोड़ में खरीदते हैं, फिर वही ज़मीन साढ़े अट्ठारह करोड़ में ट्रस्ट को बेच देते हैं। 19 अप्रैल को हरीश पाठक, कुसुम पाठक, सुल्तान अंसारी, रवि मोहन तिवारी, ये चारों लोग मिलकर दस करोड़ की ज़मीन खरीदते हैं। वो कागज़ मैंने आज दिखाया। तो ये प्रभु श्री राम की संपत्ति नहीं बना रहे हैं, अपनी संपत्ति बना रहे हैं, रुपए की कमाई कर रहे हैं।
वो किससे ज़मीन खरीद रहे हैं? किस दूसरे से?
वो वो बारह लोगों से ज़मीन खरीदा है उन्होंने। वो एफआईआर की कॉपी जरा मैं दिखा देता हूँ आप।
अच्छा, फिर वो ट्रस्ट को बेच देते हैं।
नहीं नहीं नहीं, वो तो ट्रस्ट को बेचने से पहले मैंने उसका भंडाफोड़ कर दिया ना, तो अभी तो रुक गया मामला। मैं ये कह रहा हूँ कि दस करोड़ की ज़मीन ये लोग खरीदे हैं उन्नीस अप्रैल को, वहाँ से कमाई होने के ट्रस्ट से कमाई कर रहे हैं, फिर ज़मीन खरीद रहे हैं। आप देखिए,
मतलब चंदे के पैसे से बिजनेस चल रहा है लोग।
बिजनेस संपत्ति बना रहे हैं अपनी।
देखिए,
और और वो जो दस करोड़ की ज़मीन खरीदी है उसमें बारह लोगों के खिलाफ एफआईआर हो गई है। वो विवादित ज़मीन है, उनको बेचने का हक नहीं था, उनसे इन लोगों ने ज़मीन खरीद ली। ये चक्कर है।
तो Supreme Court के दिशा निर्देश पर केंद्र सरकार एक ट्रस्ट बनाती है और सब कुछ साफ है, पानी की तरह साफ है, और देश के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो कि रिस्पॉन्सिबल पोस्ट है वो सवाल उठाते हैं सबूतों के साथ, उसके बाद भी जांच की कोई बात नहीं आ रही। आप सोचिए, अगर टू जी स्कैम में कोयला घोटाला जिस समय हुआ था उस तर, उस समय अगर सरकार जांच नहीं कराती तो ये सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है कि इसकी जांच होनी चाहिए, क्योंकि न तो गंभीर आरोप लगाने वाले कोई आम आदमी है, वो संसद सांसद हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, जिन पर गंभीर लग रहा है वो देश के करोड़ों लोगों की भावनाओं से जुड़ा है, ट्रस्ट का मामला है, पैसा कोई निजी है नहीं उनका। इस देश के लोगों ने चंदा दिया है करीब पाँच हज़ार करोड़, तो एक अकाउंटेबिलिटी, विश्वसनीयता का सवाल खड़ा होता है। मुझे लगता है कि ये बीजेपी के लिए और ट्रस्टियों के लिए ज़्यादा ज़रूरी है कि वो जांच होकर पाक साफ निकले, लेकिन एक सवाल तो पैदा होता है कि वो कौन लोग हैं जो लगातार भारत माता की जय बोल रहे हैं, जय श्री राम कर रहे हैं और करोड़ों को न्यारे व्यारे कर रहे हैं। आम लोगों से आप बात कीजिए तो उनको लगता है कि उनकी भावनाओं के साथ खिलवाड़ हो रहा है और उन्होंने जो चंदा दिया था उसका बंदरबाट चल रहा है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, क्योंकि SOCIAL MEDIA पर ये छूट है कि आप अपना ओपिनियन भी देख सकते हैं कि आपको क्या लगता है, इसकी जांच होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए।
नमस्कार।
कैमरामैन आशीष के साथ SHAMBHU KUMAR SINGH, NATIONAL DASTAK, Delhi.
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।